आइए और महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम सरसरी निगाह से देखते हैं। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जिससे कि ये प्रश्न आपके पास अवेलेबल हो परीक्षा तक। एक नज़र में आप इन सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों से अवगत हो सकते हैं। आगे चलते हैं। धर्म के इतिहासकार भक्ति परंपरा को किन वर्गों में बांटते हैं? धार्मिक दृष्टि से जो भक्ति परंपरा है, सगुण और निर्गुण। फिर सगुण की भी आगे शाखाएँ हो जाती हैं, लेकिन मूलतः दो शाखाएँ हैं, ऐसे लोग जो भगवान को मूर्त के रूप में पूजते हैं और ऐसे लोग जो बिना मूर्त के उसको निराकार रूप में पूजते हैं। जैसे कबीर हैं, नानक हैं, ये निर्गुण भक्त संत हैं। राम है की पूजा करने वाले तुलसीदास हुए, सूरदास हुए, मीरा हुई, ये सगुण भक्त हैं। ओके, करैक्कल अम्मैयार का संबंध किस भक्त की शाखा से था? करैक्कल अम्मैयार ये नैनार भक्त संत थी, महिला संत थी दक्षिण भारत की। और इसी प्रकार अंडाल जो एक महिला भक्त संत थी दक्षिण भारत की, उनका संबंध अलवार। दक्षिण भारत में अलवार वैष्णव को कहते हैं, नैनार शैव को कहते हैं, जो शिव की आराधना करती थी। तो करैक्कल अम्मैयार शिव भक्त संत थी, नैयार शाखा से संबंध था, नैनार शाखा से संबंध था और अंडाल का अलवार शाखा से। वीर शैव या लिंगायत संप्रदाय का संस्थापक कौन था? चालुक्य राज के मंत्री थे और शुरू में जैन थे, बाद में इन्होंने एक अलग संप्रदाय की स्थापना की जो शिव के उपासक थे। इनको वीर शैव या लिंगायत कहते हैं। इनका नाम था वासवन्ना। बारहवीं शताब्दी में इन्होंने वीर शैव संप्रदाय की स्थापना की। ये लोग शिव की उपासना करते थे, लिंग के रूप में करते थे, इसलिए इनको लिंगायत कहा गया। और इनका प्रभाव कहाँ है? कर्नाटक में। ये लोग क्या करते थे, शिव का छोटा सा रूप शिवलिंग अपने बाएँ स्कंध पर पिटारी में रखते थे और इनकी मान्यता थी कि अगर इस प्रकार की शिव भक्ति करेंगे तो इनको मरने के बाद जन्म मरण के चक्र से मुक्त मिल जाएगी। और ये थोड़ा उदारवादी थे, ये जात पात, छुआछूत, कर्मकांड इन सब में विश्वास नहीं करते थे। ओके, सहायक संधि कब व किसने प्रारंभ की? सहायक संधि ये वो नीति थी जिसके द्वारा कई शासकों के ऊपर ब्रिटिश सरकार ने अपना प्रभाव स्थापित किया। ये गवर्नर थे लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली ने सत्रह सौ अट्ठानबे में यह संधि प्रारंभ की थी और निजाम हैदराबाद पहले भारतीय शासक थे जिन्होंने इस सहायक संधि की नीति को स्वीकार किया। अवध ने 1801 में इसको स्वीकार किया था।
इस सहायक संधि की विशेषताएँ भी पूछी जा सकती हैं। सहायक संधि जो राज्य स्वीकार करते थे उनको अपने यहाँ एक अधिकारी को रखना पड़ता था, वो गवर्नर का प्रतिनिधि होता था, उसे क्या कहते थे? अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि सहायक संधि स्वीकार करने वाले राजाओं के राज्य में, राज दरबार में एक गवर्नर का प्रतिनिधि होता था, उसे क्या कहते थे? तो उसे कहते थे रेजिडेंट। ये अधिकारी सहायक संधि स्वीकार करने वाले राजा के दरबार में रहता था और जो राजा सहायक संधि स्वीकार करता था बिना रेजिडेंट के अनुमति के वो दूसरे अन्य किसी शासक के साथ न संधि कर सकता था, न युद्ध कर सकता था। रेजिडेंट उसके कार्यों पर निगाह रखता था। ओके, एक बड़ी प्रसिद्ध पुस्तक है आमुक्त माल्यद, तेलुगु भाषा की पुस्तक है। अगर इस क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि किस भाषा की पुस्तक है तो तेलुगु की। आमुक्त माल्यद किसकी रचना है? आमुक्त माल्यद कृष्णदेव राय की रचना है। विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय की रचना है आमुक्त माल्यद। एक और पुस्तक उन्होंने लिखी, वो संस्कृत में लिखी। अगर वो पूछ ली जाए तो वो पुस्तक है जामवती कल्याणम। ये पुस्तक संस्कृत में है, ये संस्कृत नाटक है। ओके, तो जामवती कल्याणम विजयनगर साम्राज्य के शासक कृष्णदेव राय की ये दूसरी पुस्तक है जो संस्कृत में है। कौल का प्रचलन किसने प्रारंभ किया? कौल साहित्य की विधा है। सूफी संतों के यहाँ जो शाम को समा होती थी उसमें संगीत का आयोजन होता था और कव्वाली गाई जाती थी। तो कव्वाली के पहले जो चार लाइन की कविताएँ पढ़ी जाती थी उसको कौल कहते थे। कौल का प्रचलन किसने किया? क्वेश्चन ये पूछा गया है। आंसर है अमीर खुसरो, निजामुद्दीन औलिया के शिष्य। इनको एक और उपनाम से जानते थे। अमीर खुसरो की योग्यता की वजह से तोताए हिंद, तोताए हिंद इस तखल्लुस से, इस उपनाम से भी इनको जानते थे। और ऐसी मान्यता है कि तबले और सितार का आविष्कार भी अमीर खुसरो ने किया। ओके, जिम्मी शब्द, जिम्मी शब्द की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई और किस शब्द से हुई? जिम्मी शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा से हुई। शब्द है जिम्मा, अरबी भाषा का शब्द है जिम्मा, उससे शब्द बनता है जिम्मी। जिम्मी किसको कहते हैं? इस्लामिक राज्य में जो गैर मुस्लिम लोग रहते थे उनको जिम्मी कहा जाता था। जिम्मी का अर्थ होता है संरक्षित प्रजा, ऐसी प्रजा जिसको राजा ने सुरक्षा दी है, तो गैर मुस्लिम लोग जो रहते थे मुस्लिम राज्य में, उनको जिम्मी कहा जाता था और इसके लिए उनको ये कर देना पड़ता था। उस कर को क्या कहते थे? अगला क्वेश्चन वही है कि जजिया क्या है? जजिया वो कर है जो गैर मुस्लिम प्रजा से लिया जाता था। इस्लामिक राज्य में रहने वाले जो गैर मुस्लिम लोग होते थे वो ये कर देते थे। आपको मालूम होगा, बताया था मैंने कि अकबर ने इस कर को समाप्त किया था। ये बहुत ही विवादास्पद कर होता था, लोग इसका विरोध करते थे, तो अकबर ने पंद्रह ईस्वी में इसको हटा दिया। क्योंकि अकबर उदार था और वो धार्मिक सहिष्णुता की नीति को मानता था, तो इसलिए हिंदुओं पर लगने वाला इस कर को उसने समाप्त कर दिया। लेकिन बाद में औरंगजेब ने इसको फिर से रीइम्पोज कर दिया। ओके, सिलसिला का संबंध किससे है? ये सूफी संप्रदाय से संबंधित क्वेश्चन है। गुरु और शिष्य के संबंध को बताने वाली जो कड़ी होती थी उसको सिलसिला कहते थे। सिलसिला का अर्थ होता है जैसे जंजीर में कड़ियां एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, सिलसिला का अर्थ संबंध। तो गुरु और शिष्य के जो संबंध होता था उसको सिलसिला शब्द से व्यक्त किया जाता था। ओके, अवध का अधिग्रहण कब व किसके द्वारा किया गया? अवध जी जो रियासत थी उसको ब्रिटिश साम्राज्य में कब मिलाया गया, उस समय गवर्नर कौन था और उस समय अवध का शासक कौन था? कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ छप्पन में अवध को मिलाया गया। लॉर्ड डलहौजी ने कहा था कि ये गिलास फल, ये चेरी एक दिन हमारे मुंह में गिरेगा। तो उस समय गवर्नर था लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी ने कुशासन का आरोप लगा करके अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया और उस समय ब्रिटिश साम्राज्य में और भी रियासतें मिलाई गई, लेकिन वो दूसरी नीति के आधार पर मिलाई गई। वो दूसरी नीति कौन थी? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स या विलय नीति। लॉर्ड डलहौजी ने एक नीति बनाई थी कि ऐसे भारतीय शासक जिनके स्वयं का पुत्र नहीं है उनका राज्य ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया जाएगा। तो दूसरी रियासतों को तो इस नीति के आधार पर मिलाया गया, लेकिन अवध को कुशासन के आरोप पर मिलाया गया कि आपका शासन अच्छा नहीं है। उस समय अवध का शासक कौन था, इसको देख लीजिए, नवाब वाजिद अली शाह। उस समय नवाब वाजिद अली शाह शासक था। इसको गिरफ्तार कर लिया गया और इसको लखनऊ से कानपुर लाया गया, कानपुर से गंगा के रास्ते इसको कलकत्ता भेज दिया गया और कलकत्ता के किले में कैद कर दिया गया। ओके, कलकत्ता में जो अंग्रेजों का किला था उसे किस नाम से जानते थे? Fort William. Okay, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह सबसे ज्यादा कहां भारत में कहां हुआ? सबसे ज्यादा विद्रोह अवध में।
यह अवध क्षेत्र था जहाँ विद्रोह का प्रभाव सर्वाधिक देखने में आया। इस्तमरारी या स्थायी बंदोबस्त कब हुआ, कहाँ प्रारंभ हुआ? इस्तमरारी बंदोबस्त कहाँ, व्यवस्था कहाँ कहाँ लागू हुई? सत्रह सौ तिरानबे ईस्वी में ये भू राजस्व व्यवस्था थी, बंगाल में लागू हुई और उस समय गवर्नर थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। ये क्वेश्चन तीन रूप में है। कहाँ लागू हुई? बंगाल में। कब लागू हुई? सत्रह सौ तिरानबे में। गवर्नर कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। इस्तमरारी बंदोबस्त या इसी को जमींदारी बंदोबस्त भी कहते हैं या स्थायी बंदोबस्त भी कहते हैं, परमानेंट सेटलमेंट कहते हैं, किसी भी नाम से पूछा जाए। और अगर आपसे ऐसा पूछ लिया गया कि रैयतवारी व्यवस्था ये कहाँ लागू हुई या महालवारी ये व्यवस्था कहाँ लागू हुई, तो रैयतवारी व्यवस्था आपके बंबई व मद्रास प्रेसिडेंसी और महालवारी पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, जो पंजाब हरियाणा का क्षेत्र था, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, वहाँ महालवारी लागू हुई। ओके, 1820 और 1822, ओके, वो बाद में लागू हुई। लखनऊ समझौता कब हुआ? लखनऊ समझौता 1916 में हुआ। ये लखनऊ समझौता किसके किसके बीच हुआ था? कांग्रेस और मुस्लिम लीग। लखनऊ में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ 1916 में। डॉक्टर अंबिका चरण मजूमदार उसके अध्यक्ष थे और इस अधिवेशन में बड़ी अनोखी बात हुई। कांग्रेस जो 1907 में दो दल में बट गई थी, गरम दल और नरम दल, एक नई पार्टी 1906 में स्थापित हो गई थी, मुस्लिम लीग। याद करिए, अंग्रेजों ने भारत में फूट डालो और शासन करो की नीति को बढ़ावा देने के लिए मुसलमानों को बरगला करके उनके लिए एक अलग से पार्टी बनवा दी। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हो गई थी। मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी, अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए ऐसा तो ढाका में, बांग्लादेश में ढाका में इसकी स्थापना हुई थी। और मुस्लिम लीग के जो संस्थापक कौन थे? आगा खां और सलीमुल्लाह खां। सलीमुल्लाह खां ढाका के नवाब थे और आगा खां मुस्लिम धर्मगुरु थे। तो अंग्रेजों ने इन दोनों को समझा बुझा करके ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना करा दी थी। तो भारत एक प्रकार से तीन शक्तियों में बढ़ गया था। कांग्रेस के दो धड़, जो गर्मपंथी थे और दूसरे नरमपंथी, मुस्लिम लीग मुसलमानों की पार्टी, ये तीनों एक मंच पर आ गए। 1916 में ये तीनों आपस में एकता स्थापित हो गई। ये विश्व युद्ध का समय था और ये कांग्रेस के नरम दल, गरम दल और मुस्लिम लीग तीनों संयुक्त हुए। तो ये अधिवेशन बड़ा महत्वपूर्ण था, लखनऊ अधिवेशन। कौन थे इसके अध्यक्ष? डॉक्टर अंबिकाचरण मजूमदार। ओके। गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। ये गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे। और जब गांधी जी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत आए तो गांधी जी कब भारत वापस आए थे? 9 जनवरी 1915। इसी संबंधित एक और क्वेश्चन है, इसीलिए 9 जनवरी को प्रवासी दिवस मनाते हैं। तो 9 जनवरी 1915 को गांधी जी भारत आए और उसके बाद गोपाल कृष्ण गोखले जी के कहने से इन्होंने भारत यात्रा की। इन्होंने भारत को घूम करके देखा कि भारत की राजनीतिक सामाजिक स्थिति किस प्रकार की है, किस प्रकार भारत में गरीबी है, और उसके बाद ये भारतीय राजनीति में आए। ओके, अगला क्वेश्चन, उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? भारतीय संविधान के निर्माण से संबंधित प्रश्न है कि उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा के निर्माण में कई क्वेश्चन बनते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं। संविधान सभा जब बनाई गई, कब बनी? 1946 में। उसके पहले अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और स्थायी अध्यक्ष किसको चुना गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सच्चिदानंद सिन्हा पहले चूंकि वो सीनियर मेंबर थे इसलिए उनको कार्यकारी अध्यक्ष बना दिया गया था। बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना गया। तो उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने प्रस्तुत किया। ओके, अकबर की सबसे पसंदीदा लेखन शैली कौन सी थी? अकबर की पसंदीदा लेखन शैली क्या थी? नस्तलिक। नस्तलिक शैली। ये सरल, सपाट और प्रवाही ढंग से अक्षरों को लिखा जाता था। इसमें सरकंडे की कलम से, इंक से अक्षरों को विशेष प्रवाही ढंग से लिखने की शैली थी। ओके, बादशाहनामा किसकी रचना है? मुगल जो क्रॉनिकल है, इस चैप्टर में कुछ किताबें हैं जो बड़ी महत्वपूर्ण हैं। बादशाहनामा अगर पूछ ली जाए किसकी जो है रचना है, ये अब्दुल हमीद लाहौरी, अब्दुल हमीद लाहौरी, ये शाहजहां के समय की इतिहास की पुस्तक है।
शाहजहां ने अपने समय का इतिहास लिखने के लिए अब्दुल हामिद लाहौरी को कहा। तो ये पुस्तक तीन खंडों में है, दस दस वर्षों का इतिहास एक एक खंड में है। अब्दुल हामिद लाहौरी ने इसको लिखना चालू किया। पहला खंड, दूसरा खंड अब्दुल हामिद लाहौरी ने लिखा और जो एक विद्वान थे सादुल्ला खां, उन्होंने इसको संशोधित करने का काम किया। शाहजहां के दरबार से थे, उनके वजीर थे। बाद में जो तीसरा खंड था वो अब्दुल हामिद लाहौरी नहीं लिख पाए, क्योंकि अब्दुल हामिद लाहौरी काफ़ी बुजुर्ग थे, तो उसको पूरा करने का काम वारिस ने किया। तो यह याद रखिएगा, पहले दो खंड अब्दुल हामिद लाहौरी ने लिखा और उसमें संशोधन करने का काम वजीर सादुल्ला खान ने किया, अंतिम खंड वारिस ने किया। बहरहाल अगर प्रश्न आए कि किसने लिखा तो अब्दुल हामिद लाहौरी उत्तर होगा। इसी तरह अगर पूछ लिया जाए कि तुजुक ए बाबरी किस भाषा की पुस्तक है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तुजुक ए बाबरी इसकी भाषा क्या है? तो इसकी भाषा है तुर्की। बाबर ने लिखा था। बाबर स्वयं तैमूराइट परंपरा का था, तुर्किस्तान से आया था, उसकी मातृभाषा तुर्की थी, इसलिए इसने अपनी आत्मकथा तुर्की भाषा में लिखी। और जब इस ग्रंथ का अकबर के समय में फारसी भाषा में अनुवाद हो गया तो जो इसका पर्शियन ट्रांसलेशन है वो कहलाता है बाबरनामा। बाबरनामा फारसी में, ओके, ये तुजुक बाबरी का फारसी अनुवाद है। एक और पुस्तक है हुमायूं नामा। हुमायूं नामा पुस्तक गुलबदन बेगम ने लिखा, पर्शियन में लिखा। अकबरनामा, अकबरनामा अबुल फजल ने लिखा। आईन अकबरी उसका एक हिस्सा है। तो ये कुछ प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। एक और मुगल शासक हुआ जिसने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखी। एक तो बाबर ने अपनी आत्मकथा लिखी तुजुक ए बाबरी, दूसरा शासक हुआ जहांगीर। जहांगीर ने तुजुक ए जहांगीरी, लेकिन वो पर्शियन में है। याद करिए, हुमायूं जो फारस से वापस आया उसके बाद भारत में ईरानी परंपरा, ईरानी भाषा, अकबर के समय में फारसी जो भाषा थी उसको राज दरबार की भाषा घोषित कर दिया गया था, तो सारा काम पर्शियन में होने लगा था। तो तुजुक की जहांगीरी, जो जहांगीर की पुस्तक है, वो पर्शियन में लिखी गई। ओके, तो ये कुछ प्रसिद्ध पुस्तकें हैं और उनके लेखक हैं जो आपसे नाम पूछे जा सकते हैं। ओके, शेष प्रश्नों को हम फिर देखेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे, अपने मित्रों को भी शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक करते रहें। थैंक्स।